Welcome to global electrician classes YU. आप electrician, वायरमैन या इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक या ऑल ओवर कोई भी इलेक्ट्रिक से रिलेटिव अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ठीक है, तो आपको इसे पढ़कर ज़रूर जाना चाहिए। कनेक्शन, चलिए स्टार्ट करते हैं। कनेक्शन जैसे एम्पियर मीटर पूछा जाता है हमारा, तो एम्पियर मीटर को हम लोग कैसे जोड़ते हैं सप्लाई में, तो इसे हम सप्लाई के सीरीज में जोड़ते हैं। सीरीज मतलब श्रेणी में जोड़ते हैं। चलिए दूसरा वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर इसे हम क्या करते हैं, सप्लाई के पैरेलल में जोड़ते हैं, ठीक है, यानी समानांतर। तीसरा है आपका आवृत्ति मीटर यानी फ्रिक्वेंसी मीटर, इसे हम सप्लाई के पैरेलल में जोड़ते हैं, यानी फेज और न्यूट्रल दोनों में जोड़ते हैं। चौथा है आपका फ्यूज, स्विच, थर्मोस्टेट, यानी कुल मिला के आपकी जितनी भी सेफ्टी डिवाइसें होती हैं वो टोटल आपकी सप्लाई के सीरीज में जोड़ी जाती है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, जितनी भी हमारी सेफ्टी डिवाइस होती है वो सारी की सारी किस में जोड़ी जाती है, सप्लाई के सीरीज में। इसमें आपका एमसीबी भी आ जाता है। अगला है आपका इंडिकेटर। इंडिकेटर को हम लोग फेज और न्यूट्रल के मध्य जोड़ते हैं, ठीक है, यानी सप्लाई के पैरेलल में जोड़ते हैं, ठीक। छठवां है आपका वाट मीटर या आपका शक्ति गुणक मीटर, जिसे हम लोग पावर फैक्टर मीटर बोलते हैं, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सप्लाई के सीरीज में भी जोड़ते हैं और पैरेलल में भी जोड़ते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि इसमें दो वाइंडिंग होती है, एक होती है हमारी सीसी और एक होती है हमारी पीसी, ठीक है। सीसी मतलब करंट कॉइल, पीसी मतलब पोटेंशियल कॉइल। तो जो करंट कॉइल होती है उसे हम लोग सप्लाई के सीरीज में जोड़ते हैं और जो पोटेंशियल कॉइल होती है उसे हम लोग सप्लाई के पैरेलल में जोड़ते हैं। अगला है आपका एनवीसी, नो वोल्ट कॉइल। आप लोगों ने डीसी जनरेटर का स्टार्टर पढ़ा होगा, ठीक है, स्टार्टर यानी two point, three point, four point starter पढ़ा होगा, तो उसमें एक एनवीसी का जिक्र होता था। ये क्या काम करता था हमारा, तो कनेक्टिंग आर्म जो होती थी उसे होल्ड करके रखता था, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है नो वोल्ट कॉइल। इसे हम लोग क्या करते हैं, सप्लाई के पैरेलल में जोड़ते हैं। अगला है आपका O L C, overload coil। ये भी आपने पढ़ा होगा, डीसी जनरेटर के जब स्टार्टर हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें पढ़ते हैं हम लोग, तो इससे भी हम इसे हम क्या करते हैं, सप्लाई के सीरीज में जोड़ते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्या है, मैंने बताया सीरीज में जुड़ा है, तो ये एक प्रकार की कैसी है, सेफ्टी डिवाइस है। अगला है अर्थ वायर। अर्थ वायर को हम लोग कैसे जोड़ते हैं, तो अर्थ इलेक्ट्रोड व अर्थिंग टर्मिनल में जोड़ते हैं। अगला है जीनर डायोड, इसे हम लोग सप्लाई के समानांतर में जोड़ते हैं और ये कैसे काम करता है हमारा, तो रिवर्स बायस में काम करता है, ठीक है। अगला है आपका फोटो डायोड, इसे हम लोग सप्लाई के सीरीज रिवर्स बायस में जोड़ते हैं। Thank you.